भारती हे होकी टीम ने एशिन गेम्स में कमाल कर दिया फाइनल में जापान को 5-1 से हराते हुए गोल्ड मेडल जीता भारत के लिए मन प्रीट सिंग, कप्तान हर्मन प्रीट सिंग, अमित रोहिदास और अभिशेक ने गोल्ड आगे इस जीत के साथ ही भारत ने ओलंपिक 2024 का कोटा हांसिल कर लिया है टीम का एहम हिस्सा रहे सुमित हे सोनिपत के गाउं कुराण के रहने वाले हैं जीत के बाद से सुमित के परिवार में खुशी का माहौल है सुमित के परिवार की बात कर ली जाए तो सुमित समरिद्ध परिवार से नहीं बलकि बहुत ही गरीब परिवार से आते हैं सुमित के अलावा परिवार में जैसिंग और अमित कुल तीन भाई है सुमित के बड़े भाई जैस सिंग ने बताया कि दोनों भाईयों ने होटल पर जाड़ू लगाने तक का काम किया है एक ऐसा भी समय आय था जब रोटी तक के लाले थे लेकिन अब उसी मेहनत का नतीजा है जो उन्होंने भारत का नाम विशुभर पर रोशन किया है उसको याद करते हैं जो दोनों तेनों भाईयों अब अब दो ड़्ही बजे कभी तीन बजे भाई आज यह आज एक नाम रोटी दॉक्षा लेक आणी है और जाड़ू मार के फिर अगली बार उसका नमबर था उसका नमबर था तो मतलब कि दोनों तिनों भाइया में तरह मतलब में नित करते थे अग वह चीजें मतलब कभी यह मैं सोचनी करी मतलब यह चोटा काम बड़ा कभी यह है तो ओठल के जो के नमें एक मोन जो कम बोज है नहीं जी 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 इस से पर एजरतन डाबावा आगरता बहुत पराण उ वहीं जब सुमित की भावी से सुमित की शादी के बारे बात की गई तो उनका कहना था कि अभी ओलम्पिक का मेडल देश के नाम आ जाए उसके बाद सोचेंगे शादी के बारे में सुनिये भावी की बात बतादे की होकी टीम ने पहलो उलम्पिक में ब्राउंज मेडल जीता था और अब एशिन गिम्स में गोल्ड मेडल जीत करना सिर्फ प्रदेश का बलकि देश के हर नागरिक का सीना गर्व से चोड़ा करवाने का काम किया है आशा है कि ऐसा ही प्रदर्चन खिलाडी ओलम्पिक में भी बरकरार रखेंगे सोनी पत से सनी मलिक पंजाब केसरी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद